कि आज और इलाबाद हाई कोट ने चार महिने की डीटेल्ड हेरिंग करने के बाद जो शाही इदगा मस्जिद की एप्लिकेशन थी और सेवन रूल इलेवन में उसको खारिज कर दिया है और जो शाही इदगा मस्जिद का तर्फ था कि ये सारे सूट्स प्लेसेद वर्शिप सब्सक्राइब करते हैं और चलने लाइग है अगली तारिक बार अगस्त लगाई गई इसका इंपैक्ट चलेगा और जो एक कवायत थी कि इसको निप इंदा बढ़ कर दिया यहीं पर खतम कर दिया जाए और यह बात उठाई नहीं जा सकती प्लेसे वर्शिप आट की वज कोशड़ी था कि कोट ने सविकार किया है और काये की वाद पोशड़ी है और अब यह स्थाप से ट्राइल होगा और सी पी से और बार अगस्त अगली तारिक लगी है मेरा अगला स्टेप यह है कि जो सुप्रीम कोट ने इलाबाद हाई कोट के सर्वे के सर्वे के और पे स्टे लगाया है उसके विकेशन के मांग करेंगे और आज जो इलाबाद हाई कोट ने आदेश पारित किया है उसके फेवर में हम सुप्रीम कोट में क्याइवेट दाखिए लीगल प्रक्रिया है इसको मैं जीत यहार से नहीं देखता हूं एक लीगल प्रक्रिया है और शाहिदगा मस्जित ने अपनी कवायत की जो उनको लीगल रेमिडी सी उन्होंने एक्ज अने वाले समय में अद्वां स्रीकृत की नयाय मिले का रहुक्त करें नयाय मिलेगा पुरे देश में जैसे इससमय तो चारू तरप रह बंबं बम का नारा महादयव होई लाइस एक सावन महीने में एक पार सिंह में ये तो ऊनका जो पच्छकार है कहीं भी आदालते तो सब के लिए देश भर के लिए जो भी पच्छकार किसी भी आदालत में जाना चाहे उसको सम्मेदानिक अधिकार है तो वही स्वागत करने का जो आज कर निड़े है तो स्वागत करने योग है झार करने को